हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine classes में आपका स्वागत करता हूं और आज के स्टूडियो में आपसे बात करने वाला हूं 12th के बाद में कौन कौन सी गवर्नमेंट जॉब होती हैं, टॉप 10 गवर्नमेंट जॉब की बात करने वाला हूं जो बच्चे पसंद करते हैं 12th के बाद में, टेन प्लस टू के बाद में गवर्नमेंट जॉब के लिए और काफ़ी प्रिपरेशन करते हैं, तैयारी करते हैं। तो कौन सी टॉप 10 जॉब है 12th के बाद में जो आप चूज करते हैं, तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। मैं वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले एक मिनट की इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहता हूँ। अगर आपका सपना है सरकारी नौकरी पाने का, अगर आप जनरल साइंस पढ़ना चाहते हैं, सामान्य विज्ञान पढ़ना चाहते हैं, तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं unacademy ऐप पर। मैं unacademy ऐप पर जनरल साइंस पढ़ा रहा हूँ। unacademy ऐप पर जनरल साइंस पढ़ने के लिए आप, आपको क्या करना होगा, तो आपको unacademy ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद में आप उसको वहां पर रजिस्टर करें, साइन इन करें। साइन इन करने के बाद में आप गोल सेलेक्ट करें रेलवे कैटेगरी। मैं अभी फिलहाल रेलवे कैटेगरी में पढ़ा रहा हूं। गोल सेलेक्ट करने के बाद में आप फ्री लाइव क्लासेज में जाएं। फ्री लाइव क्लासेज में जाने के बाद में आप मेरा नाम सर्च करें arvindkundara, मैं आपको मिल जाऊंगा। और नाम सर्च करने के बाद आप मेरी प्रोफाइल पर जाके फॉलो कर दें। फॉलो करने के बाद में अभी मेरी 8 बजे एक स्पेशल क्लास लेके आ रहा हूं, जनरल साइंस के काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन करवाने वाला हूं, तो आप ज्वाइन हो जाइए। प्रोमो कोड मैं आपको बता देता हूं ज्वाइन करने के लिए, प्रोमो कोड है GENUINE10। आप GENUINE10 प्रोमो कोड लगाएं और क्लास ओपन हो जाएगी। और मिलते हैं शाम 8 बजे स्पेशल क्लास के अंदर। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है और क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर पहली जॉब है एसएससी सीएचएसएल। मैंने एसएससी पर सेपरेट वीडियो बनाई हुई है तो मैंने डिटेल में आपको वहां पर बताया हुआ है, बट मैं थोड़ा बहुत यहां पर बता देता हूं आपको। पहली जॉब है जो बच्चे पसंद करते हैं 12th के बाद में, टेन प्लस टू के बाद में, एसएससी सीएचएसएल। यहां पर मैं इसके बारे में बताना चाहूंगा, एसएससी इस एग्जाम को कंडक्ट करवाती है और हर साल इसकी वैकेंसी आती है। एसएससी सीएचएसएल की यानी कॉम्बिनेड हायर सेकेंडरी लेवल की जो भर्ती है हर साल निकलती है, हर साल इसका रिक्वायरमेंट आता है। और यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा काफी बच्चे इसको पसंद करते हैं। इसकी जो है क्वालिफिकेशन की बात करूं, 12th आपको बताइए सारी एग्जाम में सरकारी नौकरी की बात करने वाला हूं, सब 12th के बाद वाली हैं। तो यहां पर इसकी योग्यता 12वीं पास हो गई। इसी के साथ बताना चाहूंगा कौन कौन सी पोस्ट है, तो आप सभी को पता है डाटा एंट्री ऑपरेटर हो गया, एलडीसी हो गया, डीओ हो गया, पोस्टल असिस्टेंट हो गया, ये यहाँ पर इसकी पोस्ट होती हैं। एग्जाम का क्राइटेरिया क्या होता है तो मैंने डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, आप देख सकते हैं। अगला यहाँ पर एनडीए, एनडीए जो है साइंस के स्टूडेंट जाते हैं, इसमें Indian army, Indian air force, Indian navy आती है। तो 12th के बाद में काफ़ी बच्चे होते हैं एनडीए की प्रिपरेशन करते हैं और सेलेक्ट भी होते हैं। तो यहाँ पर जो है साइंस के विद्यार्थी एनडीए के अंदर जाते हैं, यूपीएससी एनडीए का एग्जाम कंडक्ट करवाती है। एसएससी स्टेनोग्राफर की बात करें तो एसएससी स्टेनोग्राफर इसके बारे में मैंने भी आप इसके बारे में मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, बता रखा है मैंने आपको। एसएससी स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी की जॉब है और 12th के बाद में बच्चे इसके फॉर्म लगाते हैं। हर साल ये वैकेंसी आती है, हर साल प्रति वर्ष वैकेंसी आती है, काफी ज्यादा पोस्टें होती हैं। अगर आपने स्टेनो कोर्स कर रखा है तो आप एलिजिबल हो और मिनिमम क्वालिफिकेशन 12th पास होती है। एक रिटन पेपर होता है, उसके बाद में आपका टाइपिंग टेस्ट होता है, ये प्रोसेस है। यहां पर बात करेंगे नेक्स्ट एसएससी एमटीएस। एसएससी एमटीएस की बात करूं, सबसे ज्यादा मतलब बच्चे इसको पसंद करते हैं, काफी अच्छी पोस्ट है, ज्यादा संख्या में इसकी वैकेंसी आती है, हर साल इसकी वैकेंसी आती है और एसएससी इसकी वैकेंसी को कंडक्ट करवाता है। एमटीएस के बारे में आपको बता देता हूं, इसकी फुल फॉर्म है मल्टी स्टाफ। तो आपके फोर्थ ग्रेड के अंदर ये पोस्टें आती हैं, काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्ट होती हैं, असिस्टेंट पोस्ट होती हैं, तो आप इनकी भर्ती में शामिल हो सकते हैं और फॉर्म लगा सकते हैं, जॉब ज्वाइन कर सकते हैं या जॉब की तैयारी कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करूं रेलवे आरआरबी एनटीपीसी, जिस कैटेगरी के अंदर मैं पढ़ा रहा हूं unacademy पर वो ही उसी की मैं बात करने वाला हूं। आरआरबी एनटीपीसी, एनटीपीसी जो है आपके यहाँ पर 12th के बाद भी भर सकते हैं बच्चे और ग्रेजुएशन के बाद भी भर सकते हैं। तो काफ़ी पोस्टें होती हैं जिनमें असिस्टेंट हो गया, एलडीसी हो गया, यूडीसी हो गया, ऐसी पोस्ट हैं जिनमें क्लर्क हो गया या आपके टिकट कलेक्टर हो गया, ऐसी कुछ पोस्ट हैं जिनमें आप भर सकते हैं फॉर्म और 12th के बाद ये वैकेंसी निकलती है। तो आरआरबी एनटीपीसी काफ़ी अच्छी पोस्ट है। एसएससी जीडी की बात करूं तो एक कांस्टेबल वाली पोस्ट है, काफ़ी बच्चे इसकी भी तैयारी करते हैं। इसके अंदर कौन कौन से डिपार्टमेंट है, तो बीएसएफ हो गया, सीआईएसएफ हो गया, आईटीबीपी हो गया, सीआरपीएफ हो गया और एसएसबी हो गया। तो ये भी 12th के बाद वैकेंसी निकलती है, इसमें भी आप अपना फॉर्म लगा सकते हैं और एसएससी डिपार्टमेंट इसको कंडक्ट करवाता है। सबसे बड़ी बात यह है कि हर साल निकलती है और काफ़ी संख्या में निकलती है, पचास साठ हज़ार हर साल इसकी वैकेंसी निकलती रहती है। स्टेट पुलिस की बात करूं, हर स्टेट के अंदर पुलिस की वैकेंसी निकलती है। अगर हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के अंदर राजस्थान कांस्टेबल 12th के बाद में ही आप फॉर्म लगा सकते हैं, टेंथ के बाद में लगा सकते हैं, लेकिन काफ़ी बच्चे 12th के बाद में इसका फॉर्म भरते हैं और तैयारी करते हैं। लगभग दो तीन साल के अंदर वैकेंसी निकलती रहती है और अभी हाल ही में राजस्थान में वैकेंसी कंप्लीट हुई है स्टेट पुलिस की, राजस्थान कांस्टेबल भर्ती। नेक्स्ट यहाँ पर बात करूं state level SSC. State level SSC का मतलब है जैसे आरपीएससी हो गया, बीपीएससी हो गया, यूपीपीएससी हो गया, मतलब हर हर स्टेट की एक पीएससी होती है, एक मतलब एक स्टेट एसएससी होती है, कर्मचारी चयन आयोग होता है जो वहां पर वैकेंसी को कंडक्ट करवाता है। जैसे आरपीएससी के अंदर पटवारी आ गया, एलडीसी आ गया, ग्राम सेवक आ गया, ऐसी जो जॉब हैं जो 12th के बाद कंडक्ट होती हैं, तो यहाँ पर जो है स्टेट एसएससी हो गई। नेक्स्ट है फॉरेस्ट गार्ड। फॉरेस्ट गार्ड की अगर मैं बात करूं तो फॉरेस्ट गार्ड की शानदार जॉब है, राजस्थान में वैकेंसी निकली हुई है, हर स्टेट के अंदर वैकेंसी निकलती है, वन रक्षक वनपाल की, तो 12th इसकी एलिजिबिलिटी है, आप फॉर्म लगा सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं। और इसके बाद में लास्ट जॉब है इंडियन कोस्ट गार्ड, ये भी शानदार पोस्ट है, आ, सुरक्षा के लिए आर्मी के अंदर या समुद्री तट के अंदर इनकी वैकेंसी निकलती है, वहां पर आपकी भर्ती होती है, तो काफी अच्छी पोस्ट है यहाँ पर इंडियन कोस्ट गार्ड, ये भी 12th के बाद वैकेंसी निकलती है, लगभग हर साल ये भी आती रहती है। तो जितने भी मैंने पोस्ट बताई है आपको, चाहे वो एसएससी सीएचएसएल हो, एनडीए हो, एसएससी स्टेनोग्राफर हो, एसएससी एमटीएस हो, रेलवे आरआरबी एनटीपीसी हो, एसएससी जीडी हो, स्टेट पुलिस हो, स्टेट लेवल एसएससी हो, फॉरेस्ट गार्ड हो या इंडियन कोस्ट गार्ड हो, ये सभी वैकेंसी 12th के बाद आप इनकी तैयारी कर सकते हैं और इनमें नौकरी लग सकते हैं। काफ़ी शानदार पोस्ट है और आप अपनी तैयारी शुरू कर दें। unacademy पर आप मुझसे जनरल साइंस पढ़ सकते हैं। अभी मेरी क्लास है शाम आठ बजे, ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। धन्यवाद।